दोस्तों जोहार, आज हम वीडियो की अगली कड़ी में जिलों के स्थापना वर्ष को लेकर आए हैं। प्रतियोगियों को जिले के स्थापना वर्ष को याद करने में दिक्कत होती है तो उसे हम आसान से आज समझेंगे। तो देखिए कैसे हम याद रखेंगे जिले के स्थापना वर्ष को। शुरू करते हैं पलामू प्रमंडल से। प्रमंडल वाइज ही हम याद करेंगे। पलामू प्रमंडल, आपने देखा कि पलामू प्रमंडल में जो पलामू जिला है वो अठारह सौ बानवे में बना था। इसके बाद गढ़वा बना उन्नीस सौ इक्यानवे में, लातेहार 2001 में। तो पलामू प्रमंडल में तीन जिले, पलामू अठारह सौ बानवे, गढ़वा उन्नीस सौ इक्यानवे और लातेहार 2001। अब आगे आते हैं उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में। देखेंगे पहले हजारीबाग बना 1834 में, इसके बाद धनबाद बना 1956 में, इसके बाद आपका गिरिडीह बना 1972 में, ये जिले बन गए। इसके बाद आपका चतरा उन्नीस सौ इक्यानवे में और बोकारो उन्नीस सौ इक्यानवे में, ये जिले बन गए। कोडरमा आपका बना उन्नीस सौ चौरानवे में और रामगढ़ जैसा कि आप जानते हैं 2007 में। तो आप ऐसे याद रखेंगे, प्रमंडल वाइज जिलों को हम देखेंगे और उसके स्थापना वर्ष को फिर से एक बार देख लें। हजारीबाग 1834 में, उसके बाद धनबाद बना 1956 में, उसके बाद गिरिडीह 1972 में, फिर चतरा और बोकारो उन्नीस सौ इक्यानवे में और लास्ट में आपका रामगढ़ बना 2007 में। ऐसे याद करेंगे। आगे देखते हैं संथाल परगना के जिलों को। इसमें सबसे पहले दुमका बना आज़ादी के पहले ही 1855 में। उसके बाद आप देखेंगे देवघर, देवघर आपका बनता है 1981 में। इसके बाद गोड्डा और साहेबगंज दो जिले बनते हैं। बस करो। गोड्डा आपका स्थापना हुआ उन्नीस सौ तिरासी में और इसी के साथ साहेबगंज का स्थापना होता है उन्नीस सौ तिरासी में, यानी दो जिले संथाल परगना के उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित हुए। आप देखें पाकुड़ आपका उन्नीस सौ चौरानवे में, ये कोडरमा के साथ ही इसकी स्थापना हुई थी। और एक अंतिम जामताड़ा जो कि 2001 में बना था दुमका से अलग होकर। तो ऐसे ही याद रखेंगे, पहले दुमका 1855, देवघर 1981, गोड्डा और साहेबगंज उन्नीस सौ तिरासी, पाकुड़ उन्नीस सौ चौरानवे और जामताड़ा 2001। अब हम आ जाएंगे दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल के जिलों को देखेंगे। पहले रांची की स्थापना हुई 1899 में। इसके बाद लोहरदगा और गुमला दो जिले बनते हैं उन्नीस सौ तिरासी में।
ये दोनों जिले उन्नीस सौ तिरासी में बन जाते हैं। उसके बाद आपका सिमडेगा 2001 में और खूंटी 2007 में। तो ये पांच जिले कैसे याद रखेंगे? रांची से स्टार्ट करेंगे। रांची अठारह सौ निन्यानवे में सबसे पहले इसकी स्थापना हुई। उसके बाद लोहरदगा और गुमला उन्नीस सौ तिरासी में दो जिले बने। फिर सिमडेगा 2001 में और खूंटी 2007 में। आगे आएंगे कोल्हान प्रमंडल में। तो आप कोल्हान प्रमंडल में देखेंगे कि पश्चिमी सिंहभूम और पूर्वी सिंहभूम दोनों की स्थापना 1990 में हुआ था और सरायकेला खरसावां की स्थापना 2001 में। इस तरह से आपने झारखंड के 24 जिलों के स्थापना वर्ष को देखा और ऐसे ही प्रमंडल वाइज आप याद करेंगे तो आपको बहुत दिन तक ये चीज़ें याद रहेंगी। दोस्तों, जिलों के स्थापना वर्ष को हम ऐसे भी देखेंगे तो याद रहेगा। देखते हैं कि आज़ादी के पहले चार जिले अस्तित्व में थे, हजारीबाग, दुमका, पलामू और रांची। ये आज़ादी के पहले थे। उसके बाद आप देखते हैं धनबाद उन्नीस सौ छप्पन में, गिरिडीह उन्नीस सौ बहत्तर में और देवघर उन्नीस सौ इक्यासी में, यानी उन्नीस सौ इक्यासी के जनगणना तक सात जिले अस्तित्व में आ गए थे। फिर उन्नीस सौ तिरासी का समय आता है तो चार जिले बनते हैं, गोड्डा, साहेबगंज, गुमला और लोहरदगा। फिर उन्नीस सौ नब्बे में पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम दो जिले। इक्यानवे में आए तो गढ़वा, चतरा और बोकारो ये तीन जिले अस्तित्व में आते हैं। कोडरमा और पाकुड़ उन्नीस सौ चौरानवे में आते हैं और ये कुल 18 जिले झारखंड बनने के पहले थे। झारखंड जब बना तो 2001 में चार जिले और गठित हुए, लातेहार, सिमडेगा, जामताड़ा और सरायकेला खरसावां। फिर हम 2007 में आते हैं तो रामगढ़ और खूंटी, कुल 24 जिले इस तरह से स्थापित हुए झारखंड में। इस तरीके से आप जिलों के स्थापना वर्ष को याद करेंगे तो बहुत दिन तक याद रहेगा और आप परीक्षा में नहीं भूलेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।